हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात करा कर रहे हैं कक्षा 9 के गणित workbook के कार्यपत्रक 21 के बारे में। इससे पहले अपन 20 तक कार्यपत्रक को कंप्लीट कर चुके हैं और अगर वो आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर आप उनको देख सकते हैं। इसके साथ साथ ही इंग्लिश की जो वर्कशीट है, सारी कंप्लीट वर्कशीट्स वहाँ पे अवेलेबल है, यानी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक दिया गया है और विज्ञान का भी लिंक दिया गया है, तो आप इनको भी जाकर वहाँ से देख सकते हैं। अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। विषय वस्तु है दो चर राशि वाले समीकरण, अधिगम बिंदु कथन को समीकरण के रूप में लिखना। जैसे कथन से बनने वाले समीकरण का मिलान करना है, जैसे किसी संख्या के तीन गुणे में कोई संख्या है उसका तीन गुणे में चार का योग पच्चीस होगा, ऐसी संख्या आपको ढूंढनी है, इनमें से इनका मिलान करना है। जैसे ये कह रहा है किसी संख्या के तीन गुणा, कोई संख्या है उसका तीन गुणा, जैसे x, जैसे x गुणा तीन प्लस चार बराबर क्या होना चाहिए, पच्चीस होना चाहिए। तो ऐसा यानी यहाँ ये मिल रहा है, ये रहा तीन एक्स गुणा चार, तीन एक्स प्लस चार और पच्चीस आ जाएगा इसका योग। फिर है x और चार का योग सोलह, x और चार का योग सोलह होना चाहिए, तो ये देखो x प्लस चार बराबर कितना आ रहा है, सोलह आ रहा है, तो ये इसका मान हो जाएगा। नेक्स्ट है x में से पाँच घटाने पर तीन प्राप्त होता है, x में से कितने घटाने पर, पाँच घटाने पर, ये देखो x में से पाँच घटाने पर तीन प्राप्त होता है, तो ये देखो ये रहा उत्तर इसका, तो इसका उत्तर हो जाएगा। फिर है एक संख्या x का दुगुना आठ है, यानी x का दुगुना आठ है, ऐसी संख्या अपने को ढूंढनी है। तो देखो x का दो गुणा आठ है, ये देखो ये रही संख्या, x की दो गुणा आठ हो जाएगा। फिर है संख्या x के चार गुने में से दो घटाने पर अठारह मिलता है, x का चार गुणा, तो देखो x का चार गुणा कहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये देखो ये रहा x का चार गुणा, x का चार गुणा में से दो घटाने पर कितना प्राप्त होता है, अठारह प्राप्त होता है। फिर है संख्या के आधे में से दो घटाने पर सात मिलता है, संख्या के आधे में से दो घटाने पे सात मिलता है, तो इसका देखो आंसर अपने को यहाँ मिल रहा है। किसी संख्या के आधे में से दो घटाने पर कितना मिलता है, सात मिलता है, तो इससे मिलान करना है। उसके बाद में संख्या x का एक बट्टे पाँच चार प्राप्त होता है, यानी एक बट्टे पाँच है वो कितना उत्तर कितना प्राप्त होता है, चार प्राप्त होता है, तो ऐसा उत्तर अपने को ढूंढना है।
तो देखो x का चार बटे पाँच ये रहा, x बटे पाँच बराबर चार हो जाएगा। फिर है x का सात गुणा और सात का योगफल आपको सतहत्तर देता है, यानी कितना देता है, सतहत्तर देता है। तो ऐसी संख्या देखो ये रही, x का सात गुणा प्लस सात कितना हो रहा है, सतहत्तर हो रहा है। फिर है संख्या x को पाँच से भाग देने पर छः प्राप्त होता है, तो ऐसी भी संख्या है, ये देखो x में पाँच का भाग दिया तो कितना प्राप्त होता है, छः प्राप्त हो रहा है। फिर है एक संख्या के चौथाई में से पाँच घटाने पर चार प्राप्त होता है, तो ये देखो ये मिल रहा है यहाँ पे, किसी संख्या के चौथाई में से पाँच घटाने पर चार प्राप्त होता है। फिर अगला है x का दस गुणा साठ है, x का दस गुणा साठ, तो ये देखो x का दस गुणा साठ सीधा पड़ा है। फिर है संख्याओं x और पाँच का योग नौ है, x और पाँच का योग ये पड़ा नौ। फिर x में से दो घटाने पर कौन सी संख्या प्राप्त होती है, यानी नौ प्राप्त होती है, तो ये देखो नौ प्राप्त हो रहा है। तो इस तरीके से आपको इसको हल करना है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। आपको इस तरीके से इनको क्या करना है, मिलान करना है। आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आए होंगे। Thank you.